प्यारी विद्यार्थियों आज जैसी आपनी पाठ पुस्तक वनगी विच्चों कहानी नमबर दो मडियां तो दूर पढ़न जा रहे हैं जैस दा पन्ना नमबर चौदा है ते ए नौमी तो दस्वी दे विद्यार्थियां दे पाठ करम लई है मडियां तो दूर कहानी रगु बीर टांड जी दी लिखी होई है एक कहानी पढ़न तो पहला आओ असी कहानी का रगु बीर टांड जी दे जीवन ते चानना पाए रगु बीर टांड जी दा जनम एक नमबर उन्नीसो चौनती इस्वी नू जिला संगरूर विखे होया उन्ना ने इतिहास विशेवेच अपनी एमे पास कीती ते उस्तो बादो इंगलेंड चले गए ते उथे रेंदियां ही आपने पी एच डी दी डिगरी प्रापत कीती इंगलेंड दी खुशाली पिछे जो दरद अते वेदना दुख मानसिक पीरा उन्ना ने महसूस कीती उसनू बड़े कलापूरन टांगनाल आपनिया कहानियां विच पेश कीता एक कहानी जो असी अज पढ़न जा रहे हां मरियां तो दूर इस वेच वी जो पंजाबी रोजी रोटी कमान पैसे दे चकर वेच इंगलेंड जावस से पंजाबियां दी विथ्यानू ब्यान कर दी है कि केस तरह परवासी पंजाबी आपने पंजाब दी तरती नालो टोट चुके हन ते उना दे बच्चे आपनी सब्यातानों पुल चुके हन एस कहानी दी मुख पातर मासी जो इंगलेंड वास दे अपने पुतर कोल तरले मिंता करके आउंदी है जो असी कहानी पढ़िये ते देखे कि कहानी वेच की दस्या है हाली मसा नौ वज़े होन गे कि टेली फून दी कैंटी वज़नी शुरू हो गई इनने सवक्ते सवक्ते मतलब स्वेरे स्वेरे हॉल जया पैन लाग पया हॉल कबराठ जी होन लाग पयी सोखो वे पतनी, नू, पोत, ती राजी खुशी आपने आपने कमा ते पहुंच गए हों टेलीफोन चुकन तो पहला मैं बोल के आखिया सोख रखी ते टेलीफोन चुक्या हेलो, बेटा मैं मासी यां, तु मेरे को ला सकने है क्यों नहीं मासी जी, तुसी हुकम करो, ते मैं ना आवा उन्जे सोखता है, फिकर वाली गालते कोई नहीं, बेटा मैं बहुत उदासा है, बस हुने आया, आख मैं टेलीफोन राक देता फिकर वाली गालता कोई नहीं, एक गाल मासी तो खुब कही कि इंगलान वेच एस तो वर्दी फिकर वाली गाल भी कोई हो सकती है कि कोई बंदा उदास होवे, ए ता बिल्कुल इस जहीं गाल है कि जे में इंदिया वेच कोई तहानो टेलीफोन करे कि जे तु ना आया, ता साधे रोटी नहीं पकनी एंवक्री गाल है कि जेसनो रोटी दा सन्सा होवे टेलीफोन ओधी मारवेच नहीं होड़ा रोटी ना पकनाल शरीर मार जानदा है ते उदासी ना रूट तरफ मार जानदी है मैं त्यार होड़ा अत्य तुरिया जानदा मासी दी उदासे दी कल्बना करदा करदा आप उदास हो गया मासी दा पोत बलवन तराई कोज महीन ने पहला जदो इंदिया गया ता मासी जानी ओधी मा उसनू तत्या तत्या सनौन लगी गुसे वेचे गलना सनौन लगी रोड जानेया तेनू 25 सालो गई वलात रेंदिया वलात बाहर ले देश विदेश वेच रेंदिया जैसरा मामा हामी अपने बच्चयानू मेना मार दिया हन दोमे कुडिया ते मुंडे वी वो ते ही जमे पले ते जवान होई रान दा ही बान के रह गया है ना रान पतनी दा ही बान के रह गया है लोकां दे मुद्याने आपनी आ मामा किन्नी किन्नी वार बुलाया तेनु कोई शर्म है नी आंडना गो आंडना मैंनू भुलिया मार दियाने कि मुवी खावा उन्नानू मामा दकी पुत्ता सारी उमर नी दे सकते तेरा पार चुक्या जनन पीड़ा सेया तेरा गांद हुँजिया आप गिल्ले थांपाई तेनू थुक सुक्के थांपाया पर तु मैंनू एक वार वी इंगलेंड नी विखाया मा अपने पुत्तर नू मेने मारन लगी बोलनी मारन लगी गुस्से वेच कि उसनू पच्ची साल इंगलेंड वेच रहन दया हो गया सी पर अजे ताक उसने उसनू इंगलेंड नहीं सी लेके गया उप बामारों लग भई आपनी मा दी दर्द ना ख्वाई सोन बलवान तरह ओदे ना लग मंजे ते बह गया पुत्तर आपनी मा दे दुख नू दर्द नू महसूस करके उस दे कोल ही बह गया ओधिया अखा पुंजिया ते गलवकडी आखन लगा गलवकडी जफीपा के गाल नू लाके आखन लग मा कू देखे चो सहा कड़ना होवे तू इंगलैंड जानाए बस गल खतम तेनू मैं नाल लाके जावाँगा ते मासी जानी राइद बलवंत राइदी मां इंगलैंड आ गई हाँ उसने इंगलैंड होन तो पहला अपनिया से लिया देको तोहर तेह लादस्या पैने किसे द पोत शर्वन पोत हाना प्यारे विद्यार्तियों होन असी जेरी आज अपनी कहानी मढियां तो दूर पड़ी है पन्ना नंबर चौदा देवेच पहला पन्ना उसनों वद्या टांगनाल अपनी कापिदे उते लिखो तानवाद